नमस्काव दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल पर जिस पर मैं आपको बताऊंगी किस तरह एक लॉंग से प्रचंड वशीकरण किया जाए जी हाँ, सिर्फ एक लॉंग और कोई सामगरी नहीं चाहेगे सिर्फ एक लॉंग से किस तरह प्रचंड वशीकरण कर सकते हैं, किस तरह किसी व्यक्ति को पूर्ट अपना बना सकते हैं, एक लॉंग के माध्यम से तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि आखिर करना क्या है हमें सिर्फ एक लॉंग लेनी है और इस एक लॉंग को हमें एक पूरा दिन अपने मुह में दबा कर रखना है जी हाँ और उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसे हम वश में करना चाहते हैं जब ये लॉंग आपने अपने मुँ में रख रखे हो तो आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है उसके बारे में सोचना है जी हाँ उस पूरा दिन आप उस व्यक्ति के बारे में सोचिए जब आप ये लॉंग अपने मुँ में रखेंगे और 24 घंटे के बाद जब आप ये लॉंग अपने मूँ से निकालेंगे तो इसे सूखने के लिए रखते हैं जब ये लॉंग सूख जाए तो इसका चूरन बनाईए और इस चूरन को उस व्यक्ति को खिलाईए जिसे आप वश में करना चाहते हैं जैसे ही ये चूरन उस व्यक्ति के मूँ में जाएगा वो व्यक्ति आपकी बोली बोलने लगेगा जी हां कुछ ऐसा ही असरदार वशीकरण है ये जी हां ये शक्तिशाली वशीकरण है सिर्फ एक लॉंग से प्रचंड वशीकरण है ये तो इस विधी को अपनाईए और एक लॉंग के माध्यम से किसी व्यक्ति को अपना बनाईए किसी को इस हद तक अपना बनाईए कि वो आपके दूव जाने के नाम से ही काप चाहे वो डव जाए कि आप अगर उन्चे दूव चले गए तो होगा क्या वो अपनी जिंदिगी कैसे जीएंगे जी हां इतना प्रचंड वशीकरण है ये तो इसे करने से पहले ही जरूर सोच लिजेगा कि आप उस व्यक्ति को वश में करना ही चाहते हैं तभी इस विधी का प् अध्यम से आप सामने वाले व्यक्ति को वश में कर सकते हैं लेकिन इन सब की भी एक शर्थ होती है इस वशीकरण की भी एक शर्थ है अगर इस शर्थ को आप मानेंगे तभी ये वशीकरण सार्थक सिद्ध होगा और वो शर्थ ये हैं कि इसके बारे में आपको किसी को बत तक नहीं होगा मतलब यह वश्यकरण काम भी नहीं करेगा तो इसलिए इस बात का ध्यान रखेगा कि इसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी ना हो कि अगर जानकारी हो गई तो वशी करण अपना असर नहीं दिखा पाएगा और आपको लगेगा ये तरीका गलत है बलकि ये तरीका सही है लेकिन आपका इसके बारे में चबचा करना या किसी को जानकारी देना ये गलत है दश को वशी करण अपना असर तभी दिखा पाता है जब इसके बारे में किसी से जिक्र ना किया जाए इसके बारे में किसी से कोई बात ना की जाए किसी को बताया ना जाए कि हम ऐसा कोई वशी करण करना चाह रहे हैं या किसी व्यक्ति को अपने वश में करने की सोच रहे है अगर आप ऐसा बता देंगे और उसके बाद ये वशीकरन करते हैं तो ये वशीकरन कभी भी सावथक सिद्ध नहीं होंगे तो इसलिए कोई भी विधी अपनाने से पहले इस बात का खास तौर पर ध्यान रखेगा कि वशी करण करने से पहले खास कर ये विधी अपनान इस पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको इसका जिक्र नहीं करना है किसी से कोई बात नहीं करनी है बस अपने मन में ठान लीजे उस व्यक्ति का ध्यान कीजे और वशी करण हो गया इतना simple वशीकरन है कि आप किसी को भी कभी भी अपना बना सकते हैं कोई और समस्या है कोई जानकारी चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो number दिखाया गया उस number पे call कीजे बात कीजे आपकी हव समस्या का समधान होगा आपको हव जानकारी दी जाएगी किसी और वशीकरन के बारे में या कोई ऐसी समस्या है जिसका समधान आपसे नहीं हो रहा है तो आपकी समस्या का समधान फोन पर किया जाएगा फोन कीजे आपकी समस्या का समधान होगा और आपको एक खुशहाल जिंदगी मिलेगी जी हाँ, तो फिलाल दीजे इजाज़त, फिर हाजर होंगे एक और नए तरीके के साथ कि किस तरह आप खुद को खुश रख सकते हैं जै माता दी दोस्तों